हे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आप सबों से एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात शेयर करने वाला हूं, एक ऐसी बात जिसका प्रभाव हमारे जीवन की अवधि पर पड़ सकता है। फ्रेंड्स, वो कहते हैं ना, ageing is a natural process but healthy ageing is a choice. वो हमारी अपनी चॉइस की बात होती है। अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, अपने जीवन में फॉलो किया, तो यकीन मानिए आपके जीवन की अवधि कई वर्षों तक बढ़ सकती है। वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और साथ में बेल बटन को दबा लें, ताकि जो भी वीडियो इस चैनल पर लोड हो, अपलोड हो, उसका सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उसका फायदा उठा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं बात आज के विषय पर। दोस्तों, अभी मैं कुछ दिनों पहले न्यूट्रीलाइट के ब्रांड सेंटर में गया था। वहां मैंने देखा कि कई लोग कराडा स्कैन मशीन की मदद से अपने बॉडी के अलग अलग मेजरमेंट्स को कर रहे थे। बॉडी में मास का जो मेजरमेंट्स होता है वो कई तरीके से होता है, लेकिन उस पर्टिकुलर मेजरमेंट इंडेक्स को जब मैंने देखा कि क्या क्या मेजर किया जा रहा है, तो मुझे भी लालच हुआ कि मैं भी करा लूं। हालांकि मैं खूब साइकिलिंग करता हूं, मैं खूब स्विमिंग करता हूं, मैं वॉकिंग भी करता हूं, तो मुझे हमेशा यह महसूस होता है कि मैं तो फिट हूं, मुझे इन सब जांच की क्या जरूरत है। लेकिन उस दिन पता नहीं मुझे क्या सूझा कि मैंने खुद की भी जांच करा ली। और दोस्तों, जब मैंने अपनी जांच कराई तो मुझे सच बताता हूं, मेरे पैरों के नीचे से जमीन ही खिसक गई। फ्रेंड्स, जो अलग अलग मेजरमेंट्स लिए गए थे उसके सभी परिणाम चौंकाने वाले थे। मैं जो खुद को फिट समझता हूं, एक्चुअली में उन रिजल्ट्स को देख करके मुझे महसूस हुआ कि मैं तो अंदर ही अंदर खोखला होता जा रहा था। फ्रेंड्स, वहां जिन जिन चीजों की माप की गई वे निम्न प्रकार हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले वहां मेरे लंबाई को नापा गया और फिर मेरे वजन को लिया गया। ये दोनों इसलिए जरूरी होता है क्योंकि इससे हम अपने बी एम आई को कैलकुलेट कर सकते हैं, है ना, बॉडी मास इंडेक्स, जिसका फॉर्मूला ही होता है B M I is equal to आपका जो वेट है किलोग्राम में, उसमें जब आप डिवाइड करते हैं हाइट से मीटर स्क्वायर में, हाइट स्क्वायर आप कह सकते हैं मीटर में, तो फिर जो रिजल्ट आता है वह आपका बी एम आई होता है। और बहुत सारे रिसर्च कहते हैं बी एम आई के अलग अलग आंकड़े देते हुए कि अगर आपका बी एम आई चौबीस पॉइंट नौ या उससे ज्यादा आता है तो यकीन मानिए कई सारी बीमारियों की जद में आप आ चुके हैं। फ्रेंड्स, दूसरी चीज जो नापी गई थी वह था बॉडी फैट परसेंटेज, यानी हमारा शरीर का वजन तो जो है सो है, लेकिन उसमें टोटल फैट कितना है। और सच बताता हूं, बॉडी फैट परसेंटेज के भी आंकड़े मेरे लिए चौंकाने वाले थे। दोस्तों, American Journal of Clinical Nutrition के आंकड़ों के हिसाब से मेल और फीमेल दोनों के लिए बॉडी फैट परसेंटेज अलग अलग बतलाए गए हैं और इसको दो एज ग्रुप में भी रखा गया है। अगर आपकी उम्र बीस से उनचालीस है तब क्या होना चाहिए और अगर आपकी उम्र चालीस से उनसठ है तब क्या होनी चाहिए। और ये मेल और फीमेल दोनों के लिए अलग अलग है। महिलाओं के केस में जब वो बीस से उनचालीस के एज ग्रुप में होती हैं तो उनका बॉडी फैट परसेंटेज जो है वह इक्कीस से बत्तीस परसेंट होना चाहिए और पुरुषों के केस में यह आठ से उन्नीस परसेंट होना चाहिए। वहीं अगर आपकी उम्र चालीस से उनसठ के बीच में है तो महिलाओं के केस में यह बॉडी फैट परसेंटेज तेईस से चौंतीस परसेंट होनी चाहिए और पुरुषों के केस में दस से इक्कीस परसेंट की होनी चाहिए। जानते हैं आप, मैंने जब अपना बॉडी फैट परसेंटेज देखा ये उनतीस क्रॉस कर चुका था, तो आप समझ सकते हैं कि मैं कितना डर गया होऊंगा, है ना। फ्रेंड्स, इसके बाद जिस चीज की नाप की गई वह था waist to hip ratio. And waist to hip ratio में कुछ नहीं करना होता, आपके वेस्ट का सर्कमफ्रेंस और आपके हिप का सर्कमफ्रेंस निकाल करके उसको डिवाइड कर देना होता है और जो रेशियो आता है वही कहलाता है वेस्ट टू हिप रेशियो। यह भी आपके अंदर, शरीर के अंदर पनप रही बहुत सारी बीमारियों को दर्शाता है। दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ ने वेस्ट टू हिप रेशियो का आंकड़ा जारी किया है और बताया है कि इसके आधार पे आप तीन तरह के रिस्क जोन में हो सकते हैं। एक है लो रिस्क जोन, दूसरा है मॉडरेट रिस्क जोन और तीसरा है हाई रिस्क जोन। यानी अब अगेन अगर हम पुरुषों और महिलाओं के केस में देखें तो ये आंकड़े अलग अलग हैं। लो रिस्क जोन के लिए पुरुषों का जो वेस्ट टू हिप रेशियो है वो पॉइंट नाइन फाइव से कम होना चाहिए। मॉडरेट में अगर पॉइंट नाइन फाइव से वन के बीच में है तो वो मॉडरेट है और अगर waist to hip ratio one से ज्यादा है तो वो हाई रिस्क में है। वहीं महिलाओं के केस में पॉइंट एट फाइव जो है वो लो रिस्क का डिनोट करता है, मॉडरेट में पॉइंट एट फाइव से पॉइंट एट सिक्स है और हाई में पॉइंट नाइन से ऊपर अगर है तो वो हाई रिस्क जोन में होता है। इसके बाद जो मेजरमेंट एनालाइज किया गया था उसमें जो फैक्टर था वह था बॉडी का lean muscle mass. Lean muscle mass हम कहते हैं जो हमारे शरीर के ढांचे के इर्द गिर्द जो मसल्स का मास होता है उसको कहते हैं। सामान्यतः इसका परसेंटेज जो है वो सत्तर से नब्बे परसेंट के बीच में होना चाहिए, यानी ये ज्यादा मात्रा में होना चाहिए। लेकिन मैंने जब अपना चेक कराया यह मात्र अट्ठाईस परसेंट था। तो आप समझ सकते हैं कि मेरे शरीर के अंदर मसल मास की कितनी ज्यादा कमी थी। फ्रेंड्स, बॉडी फैट का ज्यादा होना और लीन मसल मास का कम होना ये डिनोट करता है कि मैं शारीरिक रूप से बहुत ही ज्यादा अनफिट था।
अब बारी आती है विसरल फैट परसेंटेज की। विसरल फैट कहते हैं हमारे एब्डोमिनल रेंज में जो अंदर में जितने तरह के ऑर्गन्स हैं उसके ऊपर जो फैट जमने लगता है उसको हम लोग विसरल फैट कहते हैं। और यह भी तीन जोन में आता है। अगर एक से नौ के बीच में है तो ये लो रिस्क जोन आप कह सकते हैं, दस से पंद्रह के बीच में है तो ये मॉडरेट है, और अगर पंद्रह से ज्यादा है तो फिर ये हाई रिस्क जोन में है, है ना। और जैसे जैसे उसके अंदर दबाव बढ़ता जाएगा अलग अलग अंगों पर, आपके अंगों के काम करने की प्रक्रिया उतना ही स्लो होती जाएगी और उनका परफॉर्मेंस गिरता चला जाएगा। इन्हीं सब फिजियोलॉजिकल कंडीशंस के आधार पे शरीर के कोशिकाओं और ऊतकों की क्या उम्र है वह निकाला जाता है और उसको हम लोग बॉडी एज बोलते हैं। एक्चुअल एज तो सबको पता होता है, उसका जो जन्म हुआ है उस दिन से आज तक में अभी उसकी उम्र कितनी है वह उसका एक्चुअल एज है। लेकिन दोस्तों बॉडी एज डिपेंड करता है कि हमारी कोशिकाओं और हमारे ऊतकों की फिजियोलॉजिकल कंडीशन के आधार पे। आप जान करके चौंक जाएंगे, मेरी उम्र अभी तैंतालीस इयर्स की है, लेकिन दोस्तों जब वो रिपोर्ट कार्ड निकल करके सामने आया तो उसमें मेरा बॉडी एज इकसठ बता रहा था। अब आप सोच करके देखिए कि कहां मैं तैंतालीस साल का लड़का जो खुद को इतना फिट समझ रहा था, एक्चुअली में मेरी अंदर की जो एज है वो इकसठ हो चुकी थी और इस तरीके से मैं शायद अपने जीवन के अट्ठारह साल पीछे जा चुका था। अब जब मैं इन सारे रिपोर्ट्स को जान गया हूं, जब मैं इन सारी चीजों को समझ गया हूं, तो अब मेरे सामने यह ऑप्शन है कि मैं वापस से अपने बॉडी एज को अपने एक्चुअल एज के आसपास में लेकर के आऊं और इसके कारण शायद मेरी उम्र सत्रह अठारह साल और बढ़ जाए। जो सत्रह अठारह साल मेरे जीवन के कम हो सकते थे, अब मैं उसको बढ़ाने पर फोकस कर सकता हूं। फ्रेंड्स, इन सारे रिपोर्ट्स को देखने के बाद मैं तो इतना डर गया था कि आपको बता नहीं सकता। हम सभी कहीं ना कहीं इस गलतफहमी में रहते हैं कि हमारी उम्र अभी कम है और हम बहुत ही फिजिकली फिट हैं, लेकिन इस रिपोर्ट को देखने के बाद मुझे मालूम चला कि लाख मैंने साइकिलिंग की, लाख मैं स्विमिंग करता हूँ, लाख मैं वॉकिंग करता हूँ, लेकिन मेरे खाने पीने के लाइफस्टाइल के कारण, फूड हैबिट्स के कारण, जो जीवन शैली मैं जी रहा हूँ उसके कारण मेरे शरीर की उम्र इकसठ वर्ष तक पहुँच गई है। अब इसको वापस करने का मेरे पास क्या तरीका हो सकता था? पहला तरीका तो ये था कि हम अपने विसरल फैट को कम करें, हम अपने बी एम आई को और रेंज में लेकर के आ जाएं और हम अपने बॉडी फैट को कम करें और अपने लीन मसल मास को बढ़ाएं। अब इन सब चीज़ों के लिए क्या कर सकते हैं? बी एम आई का फॉर्मूला होता है, हम लोगों ने अभी सीखा कि हमारा जो वजन है उसको अगर हम अपनी हाइट से हाइट स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो फिर हमारा बी एम आई निकलता है। तो हमारे पास क्या उपाय है? या तो हम अपने वजन को कम करें ताकि हमारा बी एम आई कम हो, या हम अपने हाइट को बढ़ा लें ताकि हमारा बी एम आई कम हो। हाइट बढ़ाएंगे तो उससे भी होगा, लेकिन अब क्या मेरी हाइट बढ़ सकती है? अब क्या आपकी हाइट बढ़ सकती है? Not possible. तो फिर वजन को नियंत्रित करना होगा। फ्रेंड्स, वेट जो है ना वो एक इतना बड़ा समस्या हमारे शरीर के लिए होता है, इसको हम लोग समझ नहीं पाते हैं। हाँ फ्रेंड्स, मैं आपसे ही एक सवाल पूछता हूं और अगर हो सके तो आप इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने घर में एक बार ट्राई करके देखिएगा। आप एक ईंट ले आइए और एक ईंट को लेकर के खड़े हो जाइए और ऐसे पकड़ करके खड़े हो जाइए। फ्रेंड्स, आप कितनी देर खड़े रह पाएंगे? एक मिनट, दो मिनट, पांच मिनट, और पांच मिनट के बाद आपका हाथ जो है वह दर्द करने लगेगा। फ्रेंड्स, आप शायद उस समय रखने की मूड में आ चुके हों, लेकिन उसी समय कोई शख्स आए और आपको कहे कि तुम इसको अगर एक घंटे रखोगे तो पचास हजार रुपया तुमको देंगे, तो फिर शायद आप ट्राई करेंगे और पचास हजार रुपए के लिए एक घंटे और उसको सामने में रखेंगे, लेकिन उसके बाद फिर आप उसको रखने के लिए तैयार हो जाएंगे। एक घंटे के बाद कोई दूसरा शख्स आए और कहे कि तुम और अगर एक घंटे रख लोगे तो एक लाख रुपया तुमको देंगे, तब आप शायद नहीं तैयार हो। पांच लाख देंगे तब आप शायद नहीं तैयार हो। पचास लाख देंगे तो फिर आप शायद फिर कोशिश करेंगे, लेकिन पंद्रह बीस मिनट के बाद आपका हाथ जवाब दे चुका होगा, आप नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स, पचास लाख रुपए के लिए भी आप एक किलो का वजन, ईंट का एक किलो का वजन एक डेढ़ घंटे से ज्यादा कैरी नहीं कर पा रहे हैं। तो अब सोच करके देखिए कि हमारे जो शरीर में अलग अलग ऑर्गन्स हैं, हमारा हार्ट है, हमारा लिवर है, किडनी है, ये सारे अंग कितने वर्षों से एक्स्ट्रा फैट को, एक्स्ट्रा वजन को झेल रहे हैं, झेल रहे हैं। सच पूछिए तो अंदर ही अंदर हो सकता है कि हमारे अंग हमको कोस भी रहे हों कि मैं किस शरीर में आ गया हूं, ये तो मुझ पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता। तो हमें सबसे पहले जिस चीज को कंट्रोल करने की जरूरत है वह है हमारा वजन, है ना। इसके अलावा अपने लाइफ स्टाइल में जरूरी बदलाव करना। मैं संजोग से उस दिन जब न्यूट्रीलाइट के ब्रांड सेंटर में गया था, मैंने उनसे कहा, अपनी चिंताओं को जाहिर किया, तो उन्होंने मुझे एक बात कही कि अजय जी, अभी तुरंत कुछ दिनों के अंदर ही एक हम लोग Nutrilite Liv three sixty करके कार्यक्रम की शुरुआत करने जा रहे हैं। यह कार्यक्रम सौ दिनों तक चलेगा और जिस व्यक्ति को भी इस कार्यक्रम में सेलेक्ट किया जाएगा वह सौ दिनों तक जो जो हम लोग उसको रिकमेंड करेंगे सप्लीमेंट्स वो खाएगा, जो जो हम लोग उसको एक्सरसाइज रिकमेंड करेंगे वो करेगा, जिस तरीके का जीवन शैली उसको जीने के लिए हम लोग प्रेरित करेंगे वो करेगा। तो आप अभी अपने ये सारे आंकड़े जो देख रहे हैं ना, वो थर्टी डेज, सिक्सटी डेज के बाद ही बहुत ज्यादा उसमें बदलाव आ चुके होंगे, लेकिन हंड्रेड डेज के बाद आप अपने शरीर को जैसा देखना चाहते हैं बिल्कुल वैसा देख पाएंगे, है ना। मरता क्या नहीं करता दोस्तों, मैंने तो तुरंत इस प्रोग्राम को अडॉप्ट कर लिया, है ना। बहुत कम लोगों को सेलेक्ट किया गया है पूरे भारत से, बहुत कम लोगों को, सच बताता हूं आपको। और ये सौ दिनों के बाद ही फिर जनरल लोगों के लिए ये प्रोग्राम उपलब्ध हो पाएगा, सामान्य लोगों के लिए उपलब्ध हो पाएगा। मुझे लगा कि मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूं, तो मैंने यह सोचा कि H W H L यानी Healthy weight healthy living का जो कार्यक्रम है, सिर्फ हेल्दी वजन ही नहीं, सिर्फ स्वस्थ रूप से आपका वजन ही कम नहीं हो, आप स्वस्थ रूप से जीवन भी जी सकें, उसका जो यह कार्यक्रम है वह जब सौ दिनों तक चलेगा तो क्यों नहीं मैं हर रोज की जर्नी, हर रोज की जर्नी ज्यादा लंबे समय में तो नहीं, लेकिन एक मिनट के अंदर उस दिन हम लोगों के साथ क्या काम किया गया है वह आपके सामने ला सकूं। और यह कार्यक्रम जिस दिन से शुरुआत होगा फाइनली, जहां तक मुझे पता है सोलह तारीख से शायद इसकी शुरुआत हो जाएगी, तो मैं हर रोज शाम को एक मिनट का एक शॉर्ट वीडियो बनाऊंगा और इसी चैनल पे अपलोड कर दूंगा। आप उस H W H L के शॉर्ट्स को देख करके आप जान पाएंगे कि उस दिन मेरे साथ क्या क्या हुआ है और उस दिन मैंने कौन कौन से एक्शंस लिए हैं। और यह सौ दिनों की प्रक्रिया होगी। सच मानिए, सौ दिनों तक जब लगातार आप इस वीडियो को देखने के लिए एक मिनट का समय निकालेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि इतने बड़े बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन के पार्ट आप भी बन चुके हैं, H W H L के हिस्सा आप भी बन चुके हैं, और फिर आपके लिए भी इस कार्यक्रम को अडॉप्ट करना बहुत ही आसान हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप जानते हैं यूट्यूब चैनल जिस तरीके से काम करता है, उसमें अगर आप लंबे वीडियोस को देखते हैं तो शायद आपको शॉर्ट्स का रिकमेंडेशन नहीं आए, आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो भी। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसी चैनल पे जाइए, कोई भी एक शॉर्ट वीडियो देख लीजिए, शॉर्ट्स लोडेड है, पांच छह सात I don't know कितने हैं, उसमें से जो भी दो चार वीडियो आपको पसंद आते हैं उसको लाइक कर लीजिए। इससे यूट्यूब को यह मैसेज मिल जाएगा कि आप shorts वीडियो ही देखना पसंद करते हैं, और तब जब भी मैं कोई शॉर्ट अपलोड करूंगा आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। एंड इसको हम लोग day one, day two, day three करते हुए डे हंड्रेड तक लेकर के जाएंगे, आप उसको देख पाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, बेल बटन दबा लीजिए ताकि हर वीडियो अपलोड होते के साथ सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको आए। बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके, मिलता हूं H W H L की सौ दिनों की यात्रा में शीघ्र ही।